आज अपन घटना चक्र आई द्रिष्टी जो मैगजीन है जिसको आँख वाली द्रिष्टी के नाम से भी जाना जाता है उसकी सूचम द्रिष्टी को तयार करेंगे बैसे तो बाजार में नहीं आई है मैगजीन लेकिन आपने देखा होगा कि पूरी मैगजीन की PDF जो है वो टेलिग्राम चैनलों पर इदर से उधर टहर लई है लेकिन वो फेक है मैगजीन संभबता आज बाजार में आ जाएगी अब सवाल बनेगा कि ये मैं आपको कहां से दे रहा हूँ तो ये जो सूचम द्रिष्टी वाला सेक्षन है ये घटना चक्र ने खुद ही सारवजनिक किया है सूचम द्रिष्टी में क्या है जो मैगजीन का पूरा का पूरा सार है वो पॉइंट वाइज जो है उपलब्द कराया गया है तो इसमें हम लोग उसी को तयार करेंगे और जो लोग नए हैं वो जान लें कि यदि तुमने इसको चार से पांच बार अच्छे से पढ़ लिया तो समझ लीजिए कि तुम सेक्योर जोन में आ जाओगे सरत यह है कि जीएस तुमारा ठीक ठाक होना चाहिए लेकिन यदि चांते हो कि बहतर सिती में हम आ जाएं तो उसके लिए एक मैगजिन का और सहरा लेना पड़ेगा या फिर आप मेरे द्वारा अचूक मर्ग सामगरी जो ती जा रही है मंदली उसको फालो कर लें तब भी आपका काम चल जाएगा तो जान लीजिए कि ये बाकई में रामबान है इसको सभी आस्पिरेंट जो है वो पढ़के जाएंगे यदि तुमने इसको चोड़ा तो समझ लीजिए एक पीछे हो जाओगे तो इसको तो करना ही करना है तो इसको मैं अगले दिनों में पूरा का पूरा उपलब्द कराऊंगा पिछली वार की तरह है आप लोग चाहेंगे तो PDF फार्मेट में नहीं तो सीधे मैगजीन से ही पढ़ा दूँगा तो आगे वढ़ते हैं PDF ये वाली जो है आपको टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगी टार्गेट विदवार्थ नाम से सर्च करिएगा मिल जाएगा पहली राष्ट्री सेक्शन को देखते हैं महाराश्टरकार ने अपने एक हवाई अड़े का पुनर नाम करण किया है मतलब नाम जो है उसका बदला है उसका नाम क्या है अभी पुड़े हवाई अड़ा नया नाम इसका क्या होगा तो जगत गुरू संत तुकाराम महाराज अंतर राष्ट्री हवाई अड़ा तुकाराम जो है वहाँ के एक संत थे माराष्ट्रा के सिवाजी का इनके प्रतिविशेश प्रेम था और ये जो कविताएं जो अपनी रचनाय लिखा करते थे तो वो सैली जो है अभंग नाम से जानी जाती थी ये फैक्ट भी तुम याद कर लेना फिर है किस क्रम का छटे क्रम का State Food Safety Index का जारी करता है फसाई Food Safety and Standard Authority अफ इंडिया जारी करता है और इसमें सीर्स चार जो राज है या फिर केंदर सासित प्रदेस हैं उनको तुमको याद करना है पहले इस्थान पे केरण है दूसरे इस्थान पे तमिलनाडु है एसे याद करना है थोड़ा मैप को अपनी कलपनाओं में लेकि जाईएगा भारत के मैप को तो इधर केरल हो गया और उसके ठीक भगल में उसका भाई तमिलनाडू हो गया केरल में सरवादिक पढ़े लिखे लोग हैं सरवादिक साक्षर्था वाला राज है भारत का तो जो पढ़ा लिखा होगा, उसको पता होगा कि किस चीज में कितना पौषण है तो उसी हिसाब से चीजों को कंजिम करेगा तो खाद्र Сुरच्छा के मामले में केरल पैले स्थान पर है, तमिलनाडू दूसरे स्थान पर है जम्मु कस्मिर तीस्तान पर और चोथे इस्तान पर मोदी जी का गुजरात केंद सरकार ने किस केंदर सासित प्रदेश की राजधानी का नया नाम रखा है अंडमान निकोबार की राजधानी अभी पोर्ट वलेयर है नया नाम इसका क्या कर दिया जाएगा श्रीव विजाय पूरम याद कर लेना दूसरा अंतर राष्ट्री ये बहुत दो मीडिया सम्मेलन कहां आयोजित किया गया तो नई दिल्ली मे विकल्प में बिहार भी हो सकता है यूपी भी हो सकता है लेकिन तुम ब्रमित मत होना नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया उत्तर प्रदेश में सैनिक स्कूल का उधगाटन किस ने किया तो जगदीव धनकर ने किया जो की उबराष्ट फती है कहां पर किया अगला फ्रेशन है गोरखपूर कंटेंट को देख के तुमको अंदाजा लग जाना चाहिए कि मैगजीन बाकई में इसका कोई सानी नहीं है बाजार में जितनी भी मैगजीन सैं कोई टकर नहीं दे सकता इसकी यहाँ पर फैक्चुल चीजें दी गए लेकिन देखिए उनमें भी आपको फ्लो दिखाई देगा तो उधगाटन इसका गोरखपूर में किया गया अगला फैक्ट है मोधी जी ने वीडियो कानफरेंसिंग के जरिये कहां से जल संचय जन भागीदारी पहल की सुरुआत की कब की यह भी याद रखीगा 6 सितंबर को की है कहां से सूरत गुजरात से की है और इस यह जो पहल है किस अवियान से जुड़ी है तुमको पता होना चाहिए कि जल सकती अभियान जो है 2019 में सुरू किया गया था द्रौपदी मुर्मू ने कहां पर 207 बुद्ध विहार का उधगाटन किया है इसमें भी बिकल्प में तुमको दिये जाएंगे बिहार, सिदार्थ, नगर, कौसांबी यह सब दिये रहेंगे उत्तरप्रदेश तो कन्फियूज मत होना लातूर जोकी महराष्ट्रा में है बहाँ पर किसने उधगाटन किया तो द्रौपदी मुर्मू ने किया यूपी ने किस विश्विध्याले के भवन में बैदिक 3D संग्राले वनाने को मंझूरी दी है तो विध्याले का नाम क्या है विश्विध्याले का संपूना नंद संस्कृत विश्विध्याले है कहाँ 12 रसी में विकल्प में B.H.E.U. भी दिया रहेगा अत्याधुनिक संग्राले किसको समर्पित होगा ये तो भारतिये 32 को समर्पित होगा खगोल सास्त्र, खगोल विज्ञान और बैदिक साहित को समर्पित होगा अगला है प्रोजेक्ट नमन की सुरुवात किसने की तो जो भारती थल सेना है, उसने इसकी सुरुवात की है नमन मतलब सेना के जो वीर हैं, जो दिवंगत हो चुके हैं या फिर जो रिटायर हो चुके हैं, उनको एक तरह से नमन कैसे किया जाएगा नमन? सिर जुखा कि नहीं, उनको सेवाएं दे कर तो जो रिटार्ड सैनिक हैं उनको मदद दी जाएगी जो रच्छा पेंशन भोगी है या भूत पूर्फ सैनिक और उनके परिवार हैं उनको मदद दी जाएगी किस प्रणाली के कार्यान बेन पर ये केंद्रिध है तो इसपर्स प्रणाली के कार्यान बेन पर केंद्रिध है इसपर्स की फुल फॉर्म भी देख लो सिस्टम फार पेंशन एडिनिस्ट्रेशन और अच्छा डिजिटल पेंशन प्रणाली यूपी की कैबिनेट के द्वारा डिजिटल मीडिया समंदित किस नीती को मंजूरी दी गई है ये काफी चर्चा में भी रही थी तो उत्तर प्रदेश डिजिटल मीडिया नीती दोहजार चौबिस यूपी के जो राज पिछड़ा वर्ग आयोग है उसका नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है तो राजेस बर्मा को बिहार खेल भी स्विध्याले एवं राज खेल अकादमी का उधगाटन कहां किया गया तो राजगीर में किया गया नालंदा लद्दाक में कितने नए जिले बनाय जाने की घोशना की गई है तो इनकी संख्या भी याद कर लेना पांच जासकर, द्रास, साम, नुब्रा और चांग-ठांग इनमें कई एक तो घाटियां है तो पांच के पांचो तुमको याद कर लेने है बनारस इंदू विश्विध्याले ने किस देश के साथ, किस देश की अकेडमी के साथ संस्कृत अध्यन के लिए समझोता किया है किस भासा में नेपाली भासा में तो उस Academy का नाम है नेपाल Academy, भासा भी याद कर लेना नेपाली भासा में, ना की संस्क्रिट मोधी जी ने उनकी अद्यक्षिता में मंत्री मंडल ने किसी योजना को मंजूरी दी नाव अगस्त को मंजूरी थी, नाम है प्रधान मंत्री आबास योजना सहरी 2.0 ये कब शुरू ही थी तो 2015 में शुरू ही थी अब यहाँ पर एक प्रशन और बन सकता है कि जो आबास योजना ग्रामीर है बो कब शुरू ही थी तो दोस्तो बो 2016 में शुरू ही थी पहले सहरी शुरू ही उसके बाद 16 में ग्रामीर शुरू ही जो इंद्रा गांदी आबास यो उनके बारे में लोगों में जागरुकता फैलाना अब दा जोखिम प्रबंधन के लिए बीमा समाधान को कारेनवित करने वाला देश का पहला राजिकाउन सा बना है तुन्नागा लेंड अब राधिक कानूनों के सुचारू कारेनवियन के लिए चार एप्लिकेशन लांच किया है तुमको मैंने अचूक मरक समगरी में बताया था कि अमिस्साह ने इनको चंडी गड़ से लांच किया था तो इन चारों के नाम है इसाक्ष, नियाज सेतू, नियाज सुरूती और इ लंबाई तुम्याद कर लो 519 किलोमीटर पांसो से याद आया 594 किलोमीटर लंबाई किसकी है गंगा एक्स्प्रेस बे की और सितंबर महिने का पूरा करंट अफेर एक से लेकर 30 सितंबर तक मैंने अचूक मरक समगरी में दे दिया है उसको जाके देख लेना अपलोड है य भारत की पहली भूत आप ये बिद्धुद परियोजना का निर्मान कहां प्रारंब किया गया है तो पुगा घाटी कहां लद्दाक में तो पुगा घाटी भी अलग से पूंची जा सकती है कि कहां है तो लद्दाक में केरल के वाइनाड में इसरो के द्वारा 2023 में तैयार क पहला इस्तान किसको दिया गया रूद्र प्रियाक को अब शवाल बनता है रूद्र प्रियाक कहा है तुमको पता होगा बताना कमेंट बाक्स में राष्ट्रिय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 कहां आयुजित किया गया तो मद्ध प्रदेश के भोपाल में आयुजित किया गया अब इसका थीम क्या है वो भी देख लो अमृत काल में राष्ट्रिय वैज्ञानिक चितना का उन्नेयन यहां पर हिंदी को जोड़ के हिंदी दि कि रेडियो स्टेशन का सुभा कहां किया गया तो आईजोल जो कि मिजोरम की राधानी है वहां पर किया गया शिकुन ला सुरंग परयोजना कहां पर बनाई जा रही है लद्दाख में इसकी उचाई कितनी है तो 15,800 फिट इसकी लंबाई वितम को याद कर लेनी है चार पी सरकार ने वरच्छा रुपन जन अभियान 2024 के तहट किस पहल की घोशन की है तो मित्रवन की घोशन की है बारत का पहला चैडविक हाउस जो एक तरह का संग्राले है इसका उधगाटन कहां किया गया है तो इसका उधगाटन सिम्ला में किया गया है हिमाचल पुर्देश संसद भवन में लोकसभा सचिवाले दोरा किसका विकास किया गया है जहां प्रतिश्टित जो नेता है और जो सतंतरता सेनानी है उनकी प्रतिमाय इस्थापित की जाएगी तो उसका नाम क्या है प्रेणा इस्थल इन लोगों से प्रेणा मिलेगी तो नाम भी इसका मुरादाबाद का नाम बदल देने को मंजूरी दे दी गई है तो अब इसका नाम क्या होगा तो गुरू जम्मेश्वर राज बिश्विद्याले मुरादाबाद अठारवी लोकसभा कतंयाद कर लेना है इसके प्रोटम स्क्पीकर कौन बनाएगा है तो भर्थरी महताब केंदर सासित प्रदेश या फिर राज ने उल्लास न भारत साचरता कारिकरम के तहत पूर्ण कारियात्मक साचरता हांसिल की है तो लद्दाक ने हांसिल की है उतर प्रदेश में परियावन सुरच्छा के मद्दे नजर बायू प्लास्टिक पार्क कहां बनाया जाएगा तो कुम्भी गाओं कहां है लखीमपूर खीरी और लखीमपूर खीरी जो है वो चेतरफल की दृष्टी से यूपी का सबसे बड़ा जीला है बिस्व का पहला ओमकार का मंदिर कहां बनाया गया है तो पाली जो की राजस्थान में है 2024 में किस सत्याग्रह के सव वर्स पूरे हुए हैं बायकोम सत्याग्रह ये केरल में हुआ था छुआ छूत के बिरोध में चलाया गया एक अहिंसक आंदोलन था 2024 में ये चलाया गया था तो अब जो हैं इसके 2024 में 100 वर्स पूरे हो गया है इसलिए ये इंपोर्टेंट है अठारवी लोकसवा की 543 सीटों पर कुल कितनी महिलाएं चुनी गई हैं तो 74 पिछले वर्स कितनी चुनी गई हैं ये भी तुमको याद रखना है 78 अच्छा कैबिनेट और मंत्री परिशद अलग-अलग हैं तो बात करें मंत्री परिशद की तो उसमें कुल महिलाओं की संख्या कितनी है साथ कुल महिलाओं साथ जो हैं वो निर्वाचित हुई हैं मतलब मंत्री परिशद में सामिल की गई है और कैबिनेट में दो महिलाओं को इस्थान मिला है उन दोनों के तुमको नाम भी याद रखने हैं एक तो निर्मलाताई हो गई है और दूसरी जो महिलाओं और बच्चों के लिए अन की देवी है नाम है उनका अन पूना देवी मतलब महिला एबंबाल विकास मंतरी अन पू किस राजी की अच्छा इसको लाजिक से कैसे याद रख सकते हैं बैटरी में क्या इस्तेमाल होता है लीथियम और लीथियम के भंडार कहां मिले थे तो जम्मू कस्मीर में मिले थे कहां रियासी में यह मैंने तुमको कई बार पढ़ाया है तो इसी से जोड़ किया रखना बैटरी उर्जा वंडारन गीगा फेक्टरी कहां वनेगी जम्मू कस्मीर में किस राजी की पुलिस अकादमी ने डिजिटल प्लेट फर्म त्री नेत्र एप 2.0 लांच किया है तो यूपी ने पानी के नीचे चलने वाली पहली अंडर वाटर मेट्रो रेल सेवा कहां इसका उधगाटन हुआ है तो कोलकाता में पांच करोड आयुसमान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्जी यूपी हो गया है रच्छा प्रदोगिकी में नवाचारों को प्रोशान देने के लिए किस योजना को शुरू किया गया है तो नाम इसका अच्छे स्याद कर लेना आधिती राश्टी डाल्फिन अनसंधान केंदर का उधगाटन कहां किया गया है बिहार में किस राज ने ग्रीन हाइड्रोजन नीती को मंजूरी दे दी है 2024 को तो उतरब्रदेश ने अठारवा भारत डिजिटल सिखर सम्मेलन 2024 कहां आयोजित हुआ मुंबई में आपसन में नई दिल्ली भी रहेगा तो भूलियेगा मत मोदी जी ने यूपी के किस जिले में एम स्काउद घाटन किया तो राइवरेली में किया कैसे याद रखोगी राइवरेली से बीजेपी हारी है तो अच्छा काम करेगी कहां राइवरेली में विश्व की पहली विक्रमा दित्वैदिक घडिक कहां इस्तापित की गई है तो मद्ध प्रदेश के उज्जैन में? देश के सबसे लंबिक केवल आधारित पुल, नाम क्या है भया? सुधरसन से तु इसका उधगाटन मोदी जी ने किया गुजरात में. नौबा, राशीला एक छातर आईडी के उद्देश के साथ कौन से पहल सुरू की है तो अपार ये बच्चों की आईडी से समंदित, छातरों की आईडी से समंदित पहल है इसकी फुल-फॉर्म भी तुमको याद कर लेनी है अच्छे से आटोमेंटिड पर्मानेंट अकैडमिक एकाउंट रजिस्ट्री देश का पहला कौसल भारत केंदर इसकिल इंडिया सेंटर कहां इसका उद्गाटन हुआ है समबलपूर ओडी सा अब इसको कैसे याद रखोगे जब युबा जो हैं इसकिल्ड होंगे तो उनको क्या तो समबल से याद रखना समबलपूर इस्टेम मतलब साइंस, टेकनोलीजी, इंजिनेरिंग, मैथ, एंड, मेडिकल में भारती महिला और लड़कियों का प्रतिने देत्त करने के लिए कौन सा पोर्टल लांच किया गया है तो इस पोर्टल का नाम भी याद कर लेना स्वात जो में लोका युक्त की नियुक्ती होती है और यूपी के जो लोका युक्त है वो काउन है वो तुम अच्छे से आद कर लो संजय मिश्रा संजय मिश्रा मोधी जी ने यूपी में किस मंदिर का सिला नियास किया कल की धाम मंदिर अगला सवाल किस जिले में है तो संभल जि इसके दो बिसे थे दोनों के याद कर लो एक तो था विक्सित भारत और दूसरा है भारत लोग तंत्र की मात्र का और इस अबसर पर मुख्याती थी कौन थे चीफ गेस्ट तो इमैनुएल मैंकरो जो की फ्रांस के राश्ट पती है तो सर्फिष्ट जहांकी का पुरसकार किसे मिला है किस राजी की जहांकी को तो ओर दीसर राजी की जहांकी को और इसकी थीम क्या थी बिक्सित भारत में महिला सकती करन यह थीम भी याद कर लेना राज्जी is start-up ranking में एक करोड से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्व शेष्ट, मतलब बेश्ट फरफार्मर किसे गोशित किया गया है, गुजरात, करनाटा, केरल और तमिलनाडू, और ए, स्रेणी में लीडर इन्हें गोशित किया गया है, तो उसमें असम सामिल है, मध्य परदेश और आयोजित हुआ, तो गुजरात के गांधी नगर में हुआ है, कब से कव्याद हुआ है, आयोजित, तो 10 से 12 जनवरी के बीच, 2024 में इसका कौन सा संसक्राण आयोजित हुआ है, तो 10 बा, अब अंतराश्ट्रिये गटनाओं को देखते हैं, 2024 में कोब 29 की मेजवानी कौन सा द पुषित किया गया है, नमंबर में आयोजित होगा, तो भारत को, स्री लंका की नई प्रधान मंतरी हरिनी अमर सूर्या, और पहली प्रधान मंतरी थी, वो क्या थी, उनका नाम बंडार नायके था, देख ले न, पूरा नाम मुझको याद नहीं है, बंडार नायके था, न की सही नाम है, अनुरा कुमारा दिशा नायके, ये महिला नहीं है, पुरुषा है, अमेरिकी यात्रा के दोरान, मोदी जी ने कहां पर दो नए बार्जिक दूतावारस इस्थापित करने की गोशना की, तो अमेरिका के बोश्टन में और लास एंजिल्स में, तिरु इस प्लान्ट इस्थापित करेगा, तो USA के सयोग से, इस प्लान्ट के दोरा उतपादित चिप्स का परियोग कहां किया जाएगा, तो सैन हार्डवेर में संबेधन सील दूर संचार नेटवर्क में और जो इलेक्ट्रिक बाहन है, इन तमाम चीजों में इसका इस्तिमाल कि उसमें एक USA है, दूसरा अपना प्यारा भारत महान है, इंडिया, तीसरा है जापान, और चौथा है आश्टेलिया, समग रूप से या क्वाड लीडर समिट का कौन सा संस्क्राण था ये भी तुमको याद रखना है छटा, हिंद प्रसांथ छेतर में कैंसर के बोज को कम कर करने के लिए, क्वाड ने कौन से पहल को लांच किया है, तो कैंसर मून सार्ट इनिसियेटिव, अगले क्वाड लीडर समिट की मेजवानी कौन करेगा भारत, दोजार पच्चिस में, भारत, अमेरिका और जापान की तर्ट रच्चक बलों का, आश्टेलिया के साथ, एक म संचाल नियता में सुधार लाने के लिए, मिसन लांच किया गया, दोजार पच्चिस में, यही मिसन है, जो अंतर संचाल नियता को बढ़ावा देगा, किस चेतर में, हिंद महासागर और प्रसांद महासागर चेतर में, दोजार पच्चिस में इसको लांच किया जाएगा, क्वार्ड देशों द्वारा हिंद प्रसान चेतर में प्रसिच्छन के लिए एक नई समुद्री पहल लांच करने गोशना की गई ये नाम है उसका मैत्री मेलवर्न बिस्विध्याले के पहले मेलवर्न बैस्विक केंदर का सुभारंब नई दिल्ली में किया गया इसका नाम क्या है मेलवर्न ग्लोबल सेंटर दिल्ली और ये मेलवर्न बिस्विध्याले कहा है तो आश्टेलिया में है ये भी याद रखना जाडन के नए पृधान मंत्री बनाए गए है जाफर हसन जाडन जाफर दोनों के नाम में जा है टाइफून यागी से प्रभावित लोगों की मदद करने के लिए भारत ने कौन सा भियान चलाया है तो आफरेशन सदभाओ जाडन के राधानी क्या है जाडन के राधानी अम्मान राधानी और करनसी पर एक वीडियो तुमको दिये है उसको देख लेना अच्छे से तयार कर लेना बहुत कुछ वहां से मिलेगा तुमको एक पूर्ण सदस्य के रूप में जो इंटरनेशनल सोलर अलाइयंस है उसमें 101 बाद देश कौन सा सामिल हुआ है तो नेपाल अब तुमको सवबा भी याद रखना है सवबा कौन सा है तो परागवे इसकी राजधानी जो है वो असंसियन है ये भी याद रखना 2024 की टाइम मैगजिन ने सव सबसे प्रभाव साली लोगों की सूची जारी की है उनमें कौन कौन से भारतियों को सामिल किया गया है तो अस्वनी वैसलब जो केंद्री मंत्री है इनको विशेश रूप से याद रखना नंदन नील केणी नीले कणी और अविनेता अनिल कपूर आर्टी फीजियल इंटेलिजेंस पर कानूनी रूप से एक बादिकारी अंतर राष्ट्री संदी पर अस्ताक्षर किये गए तो भारत ने उस पर अस्ताक्षर नहीं किया है ये भी याद रखना किसने किये हैं तो कुछ विशेश देशों के याद रखना अमेरिका, ख्याले कहां है, गुरु ग्राम में, फिर है भारती प्रुद्धोगी की संस्तान दिल्ली ने कहां अपना पहला अंतर राष्ट्री परिसर खोला है, तो अबु धावी संयुक तरव अमीरात में, राष्ट्री सिच्चा नीती 2020 के बीजन के तहत कौन सा विश्विद्याले भारत में एक परिसर इस्थापित करेगा, तो साउथ हैंपरटन विश्विद्याले, कहां कहा है, यूके का, किस देश में हनुआन जी कि कितने उची प्रतिमा, 90 फिट याद कर लेना, उसका अनाबरण हुआ है, तो अमेरिका में हुआ है, उसका नाम क्या है, स्टैचू आ प्रतिष्टा की गई है, तब मंदिर विकल्प में कोई हनुआन जी का होगा, लेकिन नहीं, मंदिर है लच्मी जी का, अश्ट लच्मी मंदिर, भारत और डेन्मार्क ने कहां पर स्वच नदियों पर स्मार्ट प्रियोकसाला का नावरण किया है, बारारशी में, और इसमे थाइलेंड की संसत द्वारा किसे नया फ्रधान मंत्री नियुक्त किया गया है, तो पेंटो गटार्न सिनवात्रा, किस देश द्वारा भारत के साथ अनुसंधान और सांस्कृतिक सायों के लिए मैत्री अनुदान की गोशना की गई है, आस्ट्रेलिया के द्वारा, अपन न्युजिलेंड में खोला है, और कहां खोला है तो आकलैंड में, और न्यूजिलेंड की राजधानी है बेलिंग्टन, किस देश की दो बिसविध्यालेओं ने गुजरात के गिफ्ट सिटी में कैंब्ड़ से श्थापित किये हैं, तो अश्ट्रेलिया के दो बिसविध्य वो किस कारण से अपने पद से इस्तीफा दी हैं तो ब्यापक हिंसक चातर भिरोद और वहां से भाग कर भारत में आई और भारत के यूपी में कहां आई हिंडन एइरपोर्ट पर ये एइरपोर्ट भी तुमको याद रखना है और ये एइरपोर्ट है कहां तो फिजी की राजधानी जो है वो जूबा है यह निसको कि बिश विरासत की कवती 46 भी बैठक कहां आयोजित हुई तो नई दिल्ली में आयोजित हुई और यहां पर भारत का एक नया इस्थल बिश विरासत सूची में जोड़ा गया तो भारत में कवता जोड़ा गया 43 भा ये भी याद रखना है असम हिंले पास्पोर्ट इंडेक्स में भारत को कौन सा इस्थान प्राप्त हुआ है 81 वा विस्टु का सबसे सकति साली पास्पोर्ट कौन सा है सिंगापूर इसी इंडेक्स से निकल कर यह निसकर साया है बैंकाक में आयोजित की गई बैस्विक बैंका दुनिया का नया प्रधान मंतरी क्रिष्टन मिशल बनाये गया है भारत का पहला जन असथी के इंदर कहां इस्थापित किया गया है मारिशस में बर्ड डबलू सी सी वर्ड क्राफ्ट सिटी गोशित किसे किया गया है तो स्री नगर को जम्मू कस्मीर में अब तक कितने भा भारत मारीसस मेत्री उद्धान का उद्धान कीया है तो पॉर्ट लुइस मारीसस की रहधानी है गेम्ट आइफून ने किसे प्रभावित किया तो ताइवान और फिलिफिन्स अब सवाल बनता ये किस महासागर में आया होगा तो अनुमान लगाक के बता सकते हो पुर्शं कटवन दिये चक्रवाद पहला व्यापक जलवाईू परिवर्तन कानून पारित किस देश ने किया है तो दच्छिन अफ्रीका ने किया है इसकी तीन राजधनिया है अगर पता हो तो बता देना नीधर लैंड्स का नया प्रधान मंतरी किसे बनाया गया है तो डिक सूफ को प आशानी से याद हो जाए उतना ही याद करना पनामा का नया राश्टपति कौन बना है जोस राउस मुलिनो राउल मुलिनो इतना ही याद करना राउल मुलिनो भारत के देख्षिता में कोलंबो प्रोसेस की प्रथम बैठक कहां संपन ही जेनेवा में कोलंबो प्रोसेस है क्य उनके लिए कैसे नियम बनाया जाएं तो ये गैरवादिकारी एक तरह के नियम बनाने वाली प्रोसेस है कोलम्बो प्रोसेस तो इसका आयोजन जेनेबा में हुआ है नाटो का महा सचिब किसे गोशित किया गया है मार्क रूटो जो की नीदर लेंड्स के प्रधान मंत्री भी यह उसका नाम क्या है बायो फर्मासेतिकल एलायंस सारे देश तुमका याद कर लेने हैं अमेरीका भारत और जापान तीन तो ये कौटवाले हो गया है बचा कोन दच्छल कोरिया और 선생 इनको अलग से देख लेना और नाम क्या है वायो फर्मासेतिकल एलाइनस जो बायो पहले इस्थान पर कौन है तो आईसलेंड इसमें और भारत को कौन सा इस्थान प्राप्थ हुआ है तो एक दो और इसके पहुत बढ़ा गायप है एक दो की बाद 9 आईसे याद रखना तो 139 इस्थान जो है भारत को प्राप्त हुआ है एक के बाद तुरन पहला देश है ताइवान उसके बाद नेपाल बना है और तीसरा हो गया थाइलेंड लेकिन पूर्व एसिया की बात की जाए तो थाइलेंड उसमें पहला है पीटर पेले इतना याद रखना कहां के राष्टपती बनाए गया है तो सलोवाकिया के जूडित सुमिनवा किस देश की पहली महिला प्रदान मंत्री मोस्ट इंपार्टेंट है कांगो लोकतांत्रिक गड़ राजजगी मेजर नान नाटो एलाई नामित किया गया है किसे मतलब प्रमुक गैर नाटो सयोगी अमेरिका ने किसे नामित किया है केन्या को अफरीकी देश है राजधानी है नैरोभी पाकिस्तान के साथ किन देशों को संयुक्त राष्ट रच्छा परिशद में आइस्थाई सदस के रूप में निर्वाचित किया गया है तो सोमालिया और पनामा दो तो हैं लुटेरे देश सोमालिया यहां डाकू रहते हैं पनामा में पनामा पेपर्स बाला जो गोटा ला हुआ था ऐसे जोड़ किया रखिएगा दो डाकू देश होगे सोमालिया और पनामा बाकी दो होगा यूरोप के डेनमार्क और युनान वायो इंटरनेशनल कन्वेनशन दो हजार चोबिस कहां आयोजित किया गया तो सेंडियागो यूएसे में कि उएस वर्ड उनिवेस्टी रैंकिंग में किस विष्व विध्याले को पहला इस्थान पर अप्त हुआ है तो MIT USA मेसा चुएट्स इंस्टिट्यूट आफ टेकनोलोजी संग vielä संबाद हमेशा सिंगापुर में ही आयोजित होता है कौता संसक्राइथ 21 जी वह इसका अयोजित हुआ सब्ध़ कैसे याद रखना है वर्ड हैल्थ, आपरेल को मनाया जाता है तो इसी सात को दो बार कर देना तो तुमको याद रहेगा फिर है रूस से लगती हुए अपनी सीमाओं पर कितने नाटो देशों ने ड्रोन वाल बनाने की योजना की गोशना की है तो छे देश ठीक है उसमें से तीन बाल्टिक हो गए लिथुआनिया लाट्विया और एस्टोनिया कैसे याद कराता हूँ बाल्टी लियला बोजपुरी में बाल्टी पकरने को क्या कहते हैं बाल्टी लियला ली का मतलब हो गए लिथुआनिया एक का मतलब हो गया एस्टोनिया और ला का मतलब हो गया है लाट्विया तो तीन बाल्टिक देश हो गए और पोलेंड फिनलेंड और नार्वे, मतलब वही देश, जो लगवक लगवक रूस के साथ, उसकी सीमा के नजदीक हैं, फिर सीमा साजा करते हैं तो यह अपनी अपनी सीमाओं पर ड्रोन लगा देंगे ताकि जो गतविधिया हैं, उन पर नजर रखी जा सके काजा TFCA सिखर समयलन कहां आयोजित किया गया जांबिया में अब यह है क्या काजा TFCA सिखर समयलन तो आप लोग दच्छन अफरीका को पड़े होंगे तो बहां पर एक नदी है जांबिया जांबेजी नदी माफ कीजिएगा जांबेजी नदी उसका जो बेसिन है उसमें जांबिया में किया गया पहला अंतर राष्ट्री आलू दिवस कब मनाया गया तो 30 मई को अंतर राष्ट्री आलू संस्तान कहां है लीमा पेरू की राधानी लीमा किसके द्वारा इस दिवस को मना जाने गोशना की गई तो फाव के द्वारा Food and Agriculture Organization Headquarter इसका कहां है रोम इट इन्सिटूट आफ इंडिया, Harvard विस्विध्याले ने आनलाइन MBA प्रोग्ब सुरू करने के लिए भारत के साथ समझहता किया है भारत की किस विस्विध्याले के साथ तो चंडी गविस्विध्याले के साथ हुरुन इंडिया आर्ट लिस्ट में किसे सीर्स इस्थान पराप्त हुआ है तो भारती मूल के अनीस कपूर कैसे याद रखना है अनिल कपूर तुम लोगोंने फिल्म देखी होगी वेलकम उसमें जो मजनु भाई हैं वो क्या करते हैं पेंटिंग बनाते हैं गाड़ी रोंके चोराय पेंटिंग करते हैं तो उसी से जोड़ के इसको याद रखना आर्ट लिस्ट दोहजार चोबिस में अनिस कपूर या अनिल कपूर को पहला इस्थान पराप्त हुआ है किस देश ने विदेश मंत्राले के लिए AI संचालित डिजिटल प्रवक्ता मतलब जो वहां का विदेश मंत्राले है उसने एक AI प्रवक्ता शुरू किया है उसका नाम क्या है विक्टोरिया सी इसने शुरू किया है यूकरेन ने नए राष्टपती के रूप में लाई चिंग ते ने सफत ग्राण की है वो कहां के बने हैं ताइवान के अब ये चिंग बिंग जहां का हुआ करे तो या तो चाइना होगा ये ताइवान होगा तो ताइवान के बने हैं लाई चिंग ते हिदाया चक्रवात से कौन सदेश प्रभावी थुगत तंजानिया 200 हाइडरोजन सिकर सम्मेलन कहां आयुजित किया गया राटर डैम नीदर लेंड्स साहिद विहस्ती पोर्ट टर्मिनल के विकास के लिए दीरगावदी समझोते पोर हस्ताक्षर किया है किसने इरान ने किस के साथ भारत के साथ कहां पर चाबाहर में ये टर्मिनल विक्सित किया जाएगा चाबाहर जो है भारत के द्वारा इरान में विक्सित किया गया एक बंदरगा है किस भारती किरतियों को युनिस्को के मेमोरी आफ दी वर्ड रीजिश्टर में सामिल किया गया तो तीन गरंथ सामिल किये गया है तीनों तुमको याद करने है रामचरित मानस पंच तंत्र सहरदय लोक लोकन तीनों हो गया है किस संस्ता ने यात्रा एबंपरेटन विकास सुचकांग की जारी किया बर्ड एकानमिक फोरम ने भारत को इसमें काउथा इस्थान 49 वा मिला है संयुक्त राष्ट महासबादवरा 24 मई को किस दिवस के रूप में मना जाने की गोशन की गई है किस अबदी के लिए भारत को लंबो प्रोसेस की अध्यक्षिता कर रहा है अभी उपर भी हम इसको पड़े हैं 2024 से 26 के लिए और पहली बार कर रहा है इसलिए इंपोर्टेंट है लिथवानिया के राष्टपती कौन उनर निर्वाचित हुए हैं गीटा नास नौसेदा मेक्सिको ने किस देश के साथ अपने कुट नितिक समाप्त कर दिये हैं इक्वाडूर दच्छन अमेरिकी देश है सरवाधिक सैंड व्य करने वाले सीर्श देश कौन से है यूईस से पहले पे है चीन दूसरे पे और रूस तीसरे पे टाइम मेक्जीन ने सव प्रभावसाली लोगों की सूची जारी की है उसमें भारत के कितने हैं भारती मूल के तो आठ है उनमें से अजय बंगा को याद कर लेना सत्या नडेला को आलिया भट हीरोईनी है साक्षी मलिक जो पहलवान है तो इनको देख लिजिएगा स्वान की धूल उगलने वाला एक माउंट मतलब एक जोला मुखी चर्चा में रहा उसका नाम कहा है माउंट एरवस एरवस ये कहा है अंटार्टिका में आइरलेंड के सबसे युवा प्रधान मंत्री साइमन हैरिस आइसलेंड के नए प्रधान मंत्री उपर आइरलेंड है याद रखी का नीचे है आइसलेंड नए प्रधान मंत्री वजरनी वेनेडिक्ट्सन वेनेडिक्ट्सन ऐसे याद रखना वेनेडिक्ट्सन इतना याद रखना आइसलेंड के नए परदान मंत्री वेनेडिक्षन भारत सरकार ने हिंसा गरस्त कहरे वियाई देश हैती से अपने नागरिकों को पापस लाने के लिए एक मिसन चालू किया उसका नाम है आपरेशन इंद्राबती अंतर राष्टी दूर संचार संग ने किसको अपने डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का सैध्य देक्ष बनाया है भारत को प्रत्वी पर भूमी से सबसे दूरस्त बिंदू जिसका नाम है पॉइंट निमो वहाँ पर पहुँचने वाले पहले वेक्तिकाउन है क्रिस ब्राउन ये सब चीजें तुमको अचुक मारक समगरी में कराई हैं तो जो लोग रेगुलर फालो करते हैं उनका तुर्वीजन ही हो रहा है पॉइंट निमो को किस अने नाम से भी जाना जाता है तुद्दुर गमता का ध्रो पॉल आफ इन एक्सिसी विलटी आडर आफ दी डुग ग्यालपो बूटान का सरवोच नागरिक समान है किसे दिया गया मोधी जी को लोग तंतर के लिए तीसरा सिखर सम्मेलन कहां आयुजित हुआ सियोल दच्छन कोरिया उसकी राजदानी है सियोल रून ग्लोबल रिच लिष्ट के अनुसार बिस्व का सबसे धनी व्यक्ति एलान मस्क है गरपात को संबैदानिक दरजा फ्रांस ने दिया है बिस्व की पहली 3D प्रिंटेड मस्जिद काना वरान सुदी अरब में मुर्मू को किस बिस्विध्याले ने डाक्टर आफ सिविल ला की मानत उपादी धी मारिसस बिस्विध्याले ने फिनलेंड के नए राष्टपती काउन बने है एलेकजेंडर इस्टब इरोप के वीजा मुक्त छेत्र सेंजेन जोन में सामिल होने वाला अंतिम पश्चिम बालकन राष्ट काउन बना है कोसोबो भारती वेशच सैंता मानकों को मानता देने वाला पहला इस्पेनिस वासी देश कौन बना है निकारा गुआ विकल्प में इस्पेन भी रहेगा कनफूज मत होईएगा निकारा गुआ इसकी रादानी है माना गुआ भारत और किस देश के बीच आतंक बाद और मादक पदार्थों की तसकरी को रोकने के लिए सैयोग के लिए एक डायलाग हुआ है उसका नाम है होम लेंड सिक्यूर्टी डायलाग दोजार चौविस इसका आयोजन हुआ भारत और अमेरिका के बीच अंतर राष्टी बद्धिक संपता सुचे कांक 22 बाइस्थान है जारी काउन करता है वीपो वीपो इसको जारी करता है डबलू आई पी ओ कार इस्तल पर हिंसा और उत्पीरण को रोकने के लिए इंटरनेशनल लेवर लेवर आर्गनाईजेशन पैसमर्थन करने वाला पहल इको सिस्टम मतलब जो इंडिया और यूएस है दोनों के बीच डिफेंस के छेतर में संबंदों को मजबूत करना इसका उद्देश से है इंडस एक्स किस देश में चक्रवाद किरिली ने भारी तवाही मचाई आस्टेलिया या कैसा चक्रवाद था उर्षन कटिबंदी है लाइवेरिया के राष्पती का पद किसे मिला है जोसिफ बोकोई अफरीकी देश से लाइवेरिया यूगांडा में कौन सा सिखर समिलन आयोजित किया मंदिर दिवस के रूप में किस देश ने 22 जनवरी को दिवस के रूप में मनाया जाने गोशना की कनाडा ने इसके तीन साहर कौन-कौन से ब्रेप्टन, ओक बिले और व्रेंड फोर्ड चाहें तो साहरों को छोड़ देना लेकिन कनाडा याद रखना गौाटे माला की नए राष्टपती वर्नार्डो, कौन डेन्मार्क की नए समराट बने हैं फ्रेडरिक दसम, भारत पार्क इस्थापित करने की गोशना भारत ने किस देश में की है तो UAE में, यहीं पर एक हिंदू मंतिर भी इस्थापित हुआ है, फ्रांस के सबसे कम उम इंडिया मोश्ट इंपार्टेंट है वहिए, सक्सिस मसरा किस देश की प्रधान मंतरी वनी है, बने है चाड़के, सवा अलसलेम, अलसवा को किस देश का प्रधान मंतरी नियूट किया गया है कुवेट का, अब आर्थकी को देख लेते हैं, मोधी जी के द्वारा, पीम मित इस्थापित किये जाएंगे, मोश्ट इंपार्टेंट है साथ, उनमें से साथ के साथ तो तुमको याद रखने हैं, लेकिन विश्चेस रूफ से बारंगल को याद रखना, यूपी के लखनव को याद कर लेना, अमरावती महराष्ट को याद कर लेना, और यहीं पर इस् मंत्राले द्वारा ब्लाक चेन टेकनलोजी स्टैक लांच किया गया, तो इलेक्टरानिक और सूचना प्रोदोगी की मंत्राले के द्वारा, ब्लाक चेन टेकनलोजी क्या होती हैं, एक तरह की चेन, ऐसी चेन जो ब्लाक होती है, यह चेन कहा है कि होती है, डेटा की होती है, या फिर उसके परिवहन से सम्दित एक chain है जिसमें data भरा है लेकिन इसकी खुवी क्या होती है इसमें कोई सेंद्वारी नहीं कर सकता है कोई व्यक्ति जो है इसमें personally hair-fair नहीं कर सकता है तो इसलिए data सुरच्छा से सम्दित है blockchain technology तो इसका इस्तिमाल अच्छे छेत्रों में किया जा सकता है जैसे भूमी के जो record है उनको सहज के रखने में cryptocurrency में इसका इस्तिमाल होता है तो यह सब छेत्र हैं जहां इसका इस्तिमाल होता है तो इसका उद्देश क्या है blockchain as a service प्रदान करना 27 वे राष्ट्री ई-governance सम्मेलन का उजन कहां किया गया मुंबई में इस सम्मेलन में ई-governance में जिला इस्तिमाल पहल सेनी में गोल्ड अवार्ड किसे दिया गया उत्तर प्रदेश को और किस योजना के लिए तो lab मित्र में क्या है? lab मित्र मतलब lab का मित्र ये lab कहां? अस्पतालों की lab जहां जांचे होती है उसका मित्र है ये क्या करता है जांचों की report जो है लोगों तक जो patient है उन तक online पहुंचा देता है मतलब लंबी-लंबी line है लगाने से लोग बच जाते हैं lab मित्र के लिए gold award दिया गया यूपी को lab मित्र पहल कहां शुरू की गई? थी बाराड़सी में किसने अंतरराश्टी फार्मा एबं स्वास्ते सेवा प्रदर्शनी आईफैक्स काउद घाटन किया जितिन परसाद जोकी केंद्री मंत्री है नाइट फ्रेंक के द्वाराफ प्राइम Global Cities Index 2024 में पहला इस्थान की से दिया गया मनीला जोकी फ्लिफिंस की राधानी है दूसरा इस्थान भारत के मुंबई को मिला है सांकिकी और कारेक्रम कार्यान बेन मंत्राले मौस्पी उसने एक अपनी पुष्टक जारी की है उसका सीरसक क्या है भारत में महिलाएं और पुरुष 2023 2023 मतलब इस पुष्टिका को हर बार जारी करता है मौस्पी इसके अनुसार भारत में 2036 में लिंगानुपाद कितना हो जाएगा 952 अभी कितना है 943 यूपी का लिंगानुपाद कितना है 912 जन संख्या पे जन गड़ना पे एक वीडियो दिया है उसको देख लेना सारे फैक्ट जो है जो बिरोधा वासी फैक्ट है सब के सब तुमको एक साथ अच्छे ट्रिक्स के साथ उपलब्द कराए है फिर है ये काउन सा संस्क्राण 25 बत था 952 हो जाएगा कव तक 2036 तक 2036 तक कहा गया कि भारत की जन संख्या कितनी होगी तो 152 करोड किस देश की मेजवानी में पृर्थम विम्श्टेक ब्यापार सिखर सम्मिलन आयोजित किया गया भारत फार्चुन ब्लोवल 500 सूची में पहला इस्थान भालमार्ट को मिला है अमेरिकर की कमπनी है भारत की कितनी कमपनिया इसमें सामिल हुई है 9 500 में 9 सामिल हुई है सीर्च रेंक वाली कमपनी कोण सी है तो रिलाइंस इसको 66 इस्थान मिला है सबी फसलें जो हैं नियुन्तम समर्थन मूले पर खरीदेगा कौन सा राज हरियाना पहला ऐसा राज बना है भारत वर्ष दोजार चौबिस पच्चिस में बिश्चो के सबसे बड़े एलमुनियम उत्पादकों में किस इस्थान पर आया है तो दूसरे इस्थान पर चूना उत्पादकों में भारत का कौथा इस्थान तीसरा लहो एस के उत्पादन में भारत का चौथा इस्थान इसको हम डीटेल में अंदर पढ़ेंगे बर्ड ट्रेड इस्टेटिक्स 2023 रिपोर्ट के अनुसरा भारत वर्स 2023 में बैस्थिक किरसी निर्यात के मामले में कौथे इस्थान पर है 75 जिलों में डिजिटल क्राप सर्वे किसे ने सुरू कराया है पहला राजबना है उत्तर प्रदेश और जिले हाँ पर 75 ही है पहला चावल ATM ओडिशा ने लांच किया है इसका नाम क्या है अन पूर्ती अनाज ATM किस पत्तन ने पहली एक किरसी निर्यात सुबिधा इंटी ग्रेटिड एग्री एक्सपोर्ट फैसिलिटी स्थापित किया यह मतलब जितने भी किरसी एक्रिकल्चर से समंधित प्रोड़क्ट हैं उन सब की सुबिधाएं जो हैं निर्यात करने के लिए हम पर इस्थापित की जाएंगी तो जवालाल नहरू पत्तन मुंबई यूपी ने एक ट्रिलियंट डालर की अर्थववस्ता के लिए अपनी एक नीथी को मंजूरी दी है उसका नाम है उत्तर प्रदेश नोडल विनिधान रीजन विनिर्मार चेत्र विधेक दोजार चौबिस तो कहाजा कितनी economy कितने size की तो एक ट्रिलियंट डालर इस कानून को लागू करने वाला यूपी देश का कौन सराज होगा तो चौथा होगा इससे पहले गुजरात करनाटक राजस्थान अपने आहन लागू कर चुके हैं उत्तर प्रदेश निर्मार चेत्र बोर्ड का देक्ष काउन होगा मुक्यमंत्री जो इस एक्ट के तायत इस्थापित किया जाएगा अगला है और वी आई ने किसमें सामिल होने के लिए चार आसियान देशों के केंद्री बैंकों की साथ समझोते पर हस्थाक्षर किये हैं तो प्रोजेक्ट नेक्सस अब सवाल है प्रोजेक्ट नेक्सस क्या है एक बहुपची अंतर राष्ट्री पहल है इसकी सुरुवात किस ने की थी बैंक फार इंटरनेशनल सेटलमेंट के इनोवेशन हवने की थी इसके संस्थापक देश कौन-कौन से हैं तो भारत भी है य दक्षम बनाना दच्छर एसिया की सरफशेष्ट एयरलाइन्स किसे गोशित किया गया है विस्तारा को किस बैंक को सेंट्रल वैंकिंग लंदन द्वारा रिस्क मैनेजर आफ इयर अवार्ड से सम्मानित किया गया भारती रिजर्व बैंक को सबसे अधिक पबन उरजा चमत किया गया जारखंड कोईला उत्पादन में जारखंड अग्रणी रहता है तो वहीं पर किया गया होगा ग्लोबल इलेक्रिसिटी रिब्यू रिपोर्ट किसने जारी की एमबर एक बैस्विक इनर्जी ठिंक टैंक है एमबर उसने इसको जारी किया है और कहा है कि सवर सहरों में भारत को कउथा इस्थान पराप्त हुआ है भारत के कौन सा सहर भारत का सामिल हुआ है तो मुंबई ये पहले स्थान पर है दिली को 37 इस्थान पराप्त हुआ है और बर्ड लेबल पे मुंबई को 24 बा भारत में पहला बर्ड माइग्रेशन रिपोर्ट के अनुस इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। आक्सपोर्ड एकोनामिक्स ग्लोबल सिटीज इंडेक्स में भारती सहरों में सरफ सिष्ट रैंक इसकी है दिली की। तीन सो पचाज़वा इस्थान मिला है। ग्लोबल सिटीज इंडेक्स में सिर्ष इस्थान वाला सहर नियुव यार्क है। याद रखना। अंक्ताड का अब नया नाम क्या हो जाएगा। संयुक्त राष्ट ब्यापार और विकास। इंडेक्स में सबसे मजबूत बीमा ब्रांड काउंसा बना है लक्षदीप में अपनी साखा कोलने वाला पहला प्राइबेट बैंक HDFC बना है किस प्लेटफार्म को नीती और सुसासन के लिए डिजिटल सारजिनिक अपसन रचना बनाने है तो सुरू किया गया है नीती फार स्टेटस डबलू टीयो का तेरवा मंत्री स्त्रिय सम्मेलन कहां अजित हुआ अबुधावी संयुक्तरब अमीराद में 21 वा क्रम याद रखना बायो एसिया सिकर सम्मेलन कहां अजित हुआ है राज्य उर्जाद दच्छिता सुचकांक में प्रतेक सम्मू में सीर्स प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं अलग-अलग सम्मू में तुमको याद रखने हैं सिर्स दिया गया है सम्मू एक में करनाटक सम्मू दो में आंदरप्रदेश तीन में असम और चार में चंडीगर तो चार में चा आता है और चा से चंडीगर होता है जयाद रखना और असम में जो आ बनता देखिए इसमें तीन छिपा हुआ है तो असम सम्मू तीन में का सुबा रंब कहां किया गया राज नंद गाउं 36 गड़ फॉफ्स द्वारा जारी विस्व की सबसे मजबूत मुद्रा कौन है रिपोर्ट के अनुसार कुबैती दीनार बिकल्प में डालर भी रहेगा बर्मितमत होना मुद्रा डालर को काउथा इस्थान मिला है दसबा तो अमेरिकी कंपनी बोईंग ने भारत में पहला बित्रण केंदर कहां खोला है खोरजा में उतरब्रदेश मल्टी डामेंशनल पावर्टी इंडिया जो पत्र है 2005 से वो किसने जारी किया नीतिया योग ने और कहा है कि मल्टी डामेंशनल जो निर्धनता है वो घटके कितनी रह गई 2022-23 में तो 11.28 कितने लोग इस से बाहर आये हैं तो लगभग 25 करोड मतलब 24.82 किस प्रदेश में सरवाधिक लोग बाहर आये हैं तो यूपी से बिस्वार्तिक मंच बर्ड एकानुमिक फोरम की काउथी चवबन भी बैठक कहा आयोजित हुई दाबोस स्विट्जेलेंड में हर बार इसकी जन्वरी में आयोजित होती है बैठक तो याद रखना ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट काउन जारी करता है तो बर्ड एकानुमिक तो इस तरह से दोस्तो हमने तीन सेक्षन निपटा लिये हैं वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए हम लोग यहीं पर रुखते हैं अगली वीडियो में बचा हुआ इससा दे दिया जाएगा और आज अगर में जाती है तो अन्य चीजें भी रेगुलर मिलने लगेंगी तो तो इस तरह की चीजें किसी और में नहीं मिलने वाली हैं तो यह एक तरह से रामबान समझी करंट अफेर्स का तो इसको अच्छे से तयार मैं करभाऊंगा मेरी जीमेंदारी है तो आप लोग प्रेम और सने बनाईए इसको लाइक कीजिए लोगों तक सेर कीजिए और चैन किनों में यह महत पॉन भूमिका निभाय की महिक जीन तो मिलते हैं अगली क्लास में मांतर पिता की सेवा कीजिए महिलाओं का समान कीजिए सुस्त रहिए मस्त रहिए और पढ़ाई में बहस्त रहिए धन्यवाद